Hello everyone, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Pantocid Dsr Capsule के बारे में, जो कि इस दवा का इस्तेमाल गैस की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए से बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं Pantocid DSR के बारे में, इसमें कॉम्बिनेशन क्या है, कॉम्बिनेशनों का क्या काम है, कौन कौन से पर्पज़ों में यूज़ किया जाता है, क्या साइड इफ़ेक्ट है, किसे नहीं लेना है, यह सभी बातें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं Pantocid Dsr Capsule, जो कि आपके पास के मेडिकल स्टोर पे बहुत ही आसानी से अवेलेबल हो जाता है। पंद्रह कैप्सूल की पैकिंग होती है, एक सौ नब्बे रुपये इसका प्राइस होता है। सनफार्मा कंपनी की बनाई हुई मेडिसिन है। यह हमने बहुत ही बेसिक डिटेल के बारे में जाना पेंटोसिड डीएसआर के बारे में। अब बात करते हैं पेंटोसिड में क्या क्या कॉम्बिनेशन है। तो इसमें Domperidone है तीस एम जी, Pantoprazole सोडियम है जो कि फोर्टी एम जी है हर एक कैप्सूल में। इन दोनों ही कॉम्बिनेशनों का क्या वर्क है, तो इन दोनों ही कॉम्बिनेशनों का जैसे कि यह Domperidone है जो कि एक तरीके का एंटी एमेटिक एजेंट है, जो कि इसका इस्तेमाल नोजिया वॉमिटिंग की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। Anti emetic, anti flatulent, anti inflammatory properties होती हैं Domperidone में, जो कि यह काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। यह वॉमिटिंग करने का मन करता है या जी में चलाता है तो उन सभी पर्पज़ों में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। छाती में जलन होना या छाती में भारीपन होने की समस्या होती है तो उन सभी पर्पज़ों में इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा गैस्ट्रिक पेन, जो कि गैस के कारण पेट में दर्द होना, इस तरह की समस्या होती है तो उसमें इस्तेमाल करते हैं। नोजिया वॉमिटिंग में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है Domperidone. इसके अलावा जो अगला कॉम्बिनेशन है Pantoprazole, जो कि एक तरीके का प्रोटोन पंप इनहिबिटर है, जो कि इसका इस्तेमाल एंटासिड, एंटी रिफ्लेक्स और एंटी अल्सरेटिव के रूप में काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। और यह एक तरह का प्रोटोन पंप इनहिबिटर है, जो कि खट्टी डकार आने की समस्या होती है, बार बार डकार आने का समस्या होता है, अपच की शिकायत होती है, पेट में ऐसा फील होता है भारीपन जैसा या अफरा बनता है, उन सभी पर्पज़ों में Pantoprazole का काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। तो इन सभी पर्पज़ों में पेंटोप डीएसआर कैप्सूल का इस्तेमाल किया जाता है। डोज की बात करें तो इसे दिन में एक से दो बार इस्तेमाल किया जा सकता है खाली पेट। खाना खाने से आप पंद्रह बीस मिनट या आधा घंटा पहले आप इस दवा को ले सकते हैं ताज़ा पानी के साथ। साइड इफेक्ट की बात करें तो अगर आपको सूट नहीं करता तो वॉमिटिंग, सर में दर्द, पेट में दर्द, कब्ज, नींद ना आना, हाथ पैरों से बहुत ज़्यादा पसीना होना, इस तरीके के साइड इफेक्ट देखने को मिल सकता है। इसे नहीं लेना है अगर आपको प्रेग्नेंट लेडी हैं या आप ब्रेस्ट फीडिंग मदर हैं या आपको कोई भी क्रिटिकल मेडिकल कंडीशन में आपको किसी भी प्रकार का कोई दवाई चल रहा है, उस कंडीशन में आप इस दवा को इस्तेमाल ना करें। तो यही था पेंटोप डीएसआर कैप्सूल के बारे में जानकारी। अगर आपको वीडियो और यह जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको यह वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.